Well, हमने अभी तक Microsoft Azure में बहुत सारे रिसोर्सेज क्रिएट किए हैं, चाहे हम बात करें रिसोर्स ग्रुप्स की, चाहे हम बात करें Azure Virtual Machine की, और हमें थोड़ा समझ भी आया कि ओके, हमने जस्ट, uh, चूज़ करने हमारे राइट पाथ या राइट रिसोर्सेज, और वहाँ पर जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं हमारी नेक्स्ट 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 करके हमें उन्हें क्रिएट करना है और वो ऑटोमेटिकली हमारे लिए क्रिएट भी हो जाते हैं। And that is all the beauty of Microsoft cloud, right? So guys, इसको समझने के लिए जो बिहाइंड the, uh, जो सीन जो चीज़ें काम करती हैं उसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला टॉपिक है वो है हमारा Azure Resource Management. Now Azure Resource Management क्या है? सो गाइस, इस पिक्चर पे डायरेक्टली आते हैं और थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। सो, जैसे कि आप देख रहे हैं कि Azure Resource Management को अगर आपको अंडरस्टैंड करना है तो सबसे पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए, हम जो भी रिसोर्सेज क्रिएट करते हैं Microsoft Azure में वो हमारे क्रिएट होते हैं Azure Resource Management में। Now Azure Resource Manager क्या है? क्या आपके ऑब्वियसली एक क्वेश्चन आएगा आपके माइंड में, क्या ये सर्विस है या फिर <laughs> या कुछ और चीज़ है, राइट? और गाइज उसके साथ साथ, ऑब्वियसली आज हम डिस्कस करेंगे ARM Templates के बारे में भी कि वो क्या है और कैसे हमारी हेल्प करती है। Hello guys, my name is Harsh Jangra और इस वीडियो में हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ को जानेंगे, जो कि सबसे पहली है हमारी Azure Resource Manager और दूसरा है हमारा ARM Templates. Now Azure Resource Manager का मतलब क्या है? To make you simple, uh, and understanding about this Azure Resource Manager, जैसे ही Microsoft Azure Portal में आप लॉग इन करते हैं यूजर नेम पासवर्ड से, <laughs> वही आपका Azure Resource Manager है, दैट्स it. <laughs> क्योंकि वहाँ पर आप देख पाएँगे कि जब भी आप लॉग इन करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे हमारे ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं कि आपको किस टाइप का रिसोर्स क्रिएट करना है। और इनफैक्ट अगर आप, आ, देखना चाहते हैं about the create a resource, so on the left hand side top corner आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पर लिखा आएगा आपका क्रिएट अ रिसोर्स, और वहाँ पर आप डिसाइड कर सकते हैं किस टाइप का आप रिसोर्स क्रिएट करना चाहते हैं। मेरा पॉइंट यहाँ पर यह बताने का है कि ये जो भी रिसोर्सेज हम क्रिएट करते हैं गाइस, वो सारे के सारे हमारे अंडर होते हैं Azure Resource Manager में। चाहे वहाँ पर हम स्टोरेज अकाउंट की बात करें, चाहे हम वहाँ पर की वॉल्स की बात करें, कोई भी फायरवॉल और in fact including a virtual machine, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपके लिए काम करेंगी। Now virtual machine को भी इनफैक्ट समझने के लिए, क्योंकि क्या है ना कि अभी तक हमने जस्ट वर्चुअल मशीन क्रिएट की है, हमने उसके बारे में जाना नहीं है कि कौन-कौन से एडिशनल रिसोर्सेज भी क्रिएट होते हैं, और आज हम उनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे ताकि आपको थोड़ा और आइडिया लगे और समझ भी आए।
सो गाइस, उसमें सबसे पहला एज एन एग्जांपल है, जब भी हम वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं तो वहाँ पर एक वर्चुअल नेटवर्क क्रिएट होता है, वहाँ पर एक आईपी एड्रेस क्रिएट होता है, एक डिस्क क्रिएट होती है। तो ये हमारे जो, अ, प्राइमरी रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स है या फिर रिसोर्सेज हैं, ये ऑटोमेटिकली हमारे वर्चुअल मशीन के साथ क्रिएट होते हैं। नाउ ये तो बात हो गई हमारे रिसोर्सेज की। नाउ इनको हम कहाँ पर मैनेज तरीके से रखेंगे, तो गाइस वहाँ पर हमारी बात आती है RG. Already I think you are <laughs> pretty much aware about RG. कुछ गेस कर पाए क्या है? <laughs> It is resource group. Very simple, because आप सबको पता है जब भी हम कोई नई वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं या इनफैक्ट कोई भी रिसोर्स क्रिएट करना चाहेंगे तो उसको हमें एक लॉजिकल कंटेनर में रखना पड़ेगा और उसका नाम है रिसोर्स ग्रुप। नाउ ये रिसोर्स ग्रुप, ये रिसोर्सेज क्यों क्रिएट हो रहे हैं, कैसे बन रहे हैं गाइस? बिकॉज ये सारे के सारे इसलिए बन रहे हैं कि वहाँ पर हमारे पास सब्सक्रिप्शन है, राइट? क्योंकि अगर हमारे पास एक राइट सब्सक्रिप्शन नहीं होगा या राइट परमिशन नहीं होगी, वहाँ पर हम ये रिसोर्सेज क्रिएट नहीं कर पाएँगे। और इनको सब्सक्रिप्शंस को मैनेज करने के लिए वहाँ पर हमारे पास Azure Resource Manager भी है, या हम दूसरे लैंग्वेज में कह सकते हैं Azure Resource Management भी है, क्योंकि, अ, यहाँ पर हम इनको मैनेजमेंट ग्रुप्स के नाम से अंडरस्टैंड करते हैं। तो आई थिंक आपको समझ आया कि मैं क्या एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, बिकॉज यहाँ पर कोई भी रिसोर्स आप क्रिएट करेंगे गाइस, वो हमारा एक तो रिसोर्स क्रिएट मतलब कहलाएगा और उसके साथ साथ हमारा रिसोर्स ग्रुप भी, आ, उसमें कहलाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को समझना। नाउ सेकेंड थिंग, ऑब्वियसली इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे और प्रैक्टिकल भी करेंगे तो आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा, so don't worry about that. So second हमारा ऑप्शन है guys, what are ARM templates. So actually ARM templates, ARM का मतलब क्या है? पहले तो Azure Resource Manager, जो अभी हमने अभी पढ़ा कि जो भी रिसोर्सेज हम क्रिएट करते हैं उन्हें हम Azure Resource Manager या फिर आर्म कहते हैं। और अब टेम्पलेट्स क्या है? आई थिंक <laughs> आप लोगों को बहुत ही ईजिली समझ आ रहा होगा। टेम्पलेट्स मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि, अ, आपके पास, अ, बंच ऑफ इंफॉर्मेशन है, उनको हम एक, एक तरह से बाइंड करके एक टेम्पलेट की फॉर्म में हम उसे सेव कर रहे हैं, ताकि अगर हमें दोबारा से वो सेम इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़े तो हम उसे यूटिलाइज करें और उससे हम जो भी रिसोर्सेज क्रिएट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। नाउ <laughs> इसे समझने के लिए let me give you one quick example, और आई एम प्रीटी श्योर उसके बाद आप सब लोग यू नो, uh, बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे कि मैं क्या यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ। सो गाइज, ARM Templates वहाँ यूज करते हैं क्योंकि ऑब्वियसली एक क्वेश्चन रहता है, okay this is ARM template, but इसका यूज क्या है? तो उसी की एक्सप्लेनेशन मैं यहाँ पर एक इंट्रो पार्ट में देना चाहूँगा। So guys, as an example आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मेरे पास वर्चुअल मशीन है, virtual machine 1, virtual machine 2 and virtual machine 3, और उसके साथ साथ हमारे पास एप्लीकेशन सिक्योरिटी भी इनेबल्ड है एज एन एग्जाम्पल। और another way like you can say स्टोरेज अकाउंट भी है, की वोल्ट्स भी है, आप कोई भी रिसोर्सेज के बारे में बात कर सकते हैं during the creation of any resources. Now क्या होता है कि ये मेरी एक वेबसाइट है, 3-tier वेबसाइट है, या फिर हम कह सकते हैं कि ये एक लोकेशन है ईस्ट यूएस 2, और वहां पर ये सारे रिसोर्सेज मैंने डिप्लॉय किए हैं। ऑब्वियसली टाइम लगा है, मुझे थोड़ा सा इनको समझने में भी टाइम लगा है कि कैसे डिप्लॉय करना है, और आपने बड़ी काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगा के आपने ये एक वेबसाइट या फिर एक वेब सर्वर डिप्लॉय किया है जहाँ पर बैक एंड भी है, सीक्वल सर्वर भी है, फ्रंट एंड सर्वर भी है। नाउ होता क्या है, जब ये आपका सक्सेसफुल चलने लग जाता है तो आपके पास रिक्वायरमेंट आती है कि hey just configure the same things in another region, ताकि यूएस के बाहर हमारे जो इंडिया में कस्टमर्स हैं उनके पास भी वेबसाइट्स इजीली अवेलेबल हो और उनके पास जो एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी रिच हो, मतलब फास्ट हो। तो उसके लिए please configure the same thing. Now one option जो ट्रेडिशनल वे है वो क्या है, <laughs> start building things from scratch one by one. एक के बाद एक वर्चुअल मशीन क्रिएट कीजिए, application security, storage account, settings लगाइए, जो रूल्स आपने क्रिएट किए हैं वो भी कीजिए। लेकिन गाइस ये टाइम कंज्यूमिंग है और थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगता है। अदरवाइज थिंक स्मार्ट, और आप क्या कर सकते हैं एज एन एडमिनिस्ट्रेटर, आप सिंपली ये जो भी आपने रिसोर्सेज क्रिएट किए हैं इनको एज ए ARM template आप सेव कर सकते हैं, राइट right? और सेव करने के बाद नेक्स्ट टाइम अगर आपको वो कहते हैं कि configure all these things again because I want the same setup in another location, तो उस केस में क्या होगा, आपको सिंपली जो टेम्पलेट है उसको यूज करना है और क्लिक गो या फिर क्रिएट। <laughs> That's it, that's it. मुझे बहुत कूल लगा था ये फीचर, क्योंकि जैसे मैंने क्लिक किया मेरे वर्चुअल नेटवर्क्स, मेरे वर्चुअल मशीन्स, मेरी एप्लीकेशन सिक्योरिटी, स्टोरेज अकाउंट, ये सब कुछ मेरा ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया था दूसरी लोकेशन में। सो गाइज ये जो कूल फीचर्स हैं या जो ARM Templates हैं वो कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, उन्हें डिप्लॉय कैसे कर पाएंगे, ये मैं बताना चाहूँगा। ऑल्दो आपको बहुत कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है AZ-900 में, but still you should be very much clear कि ये काम क्या करती हैं और इनका एक्चुअली हेल्प क्या है। और ऑब्वियसली मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि कैसे आप इन्हें क्रिएट भी कर सकते हैं। So guys let's begin. Before to move forward guys, मैं आपको बताना चाहता हूं कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपको इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में भी आएंगे और आपको थोड़ा सा लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए जब भी आप कोई भी Microsoft Azure रिसोर्स क्रिएट कर रहे हो। और ऑब्वियसली मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं जो आपको हेल्प करेंगी जब भी आप रिसोर्सेज डिप्लॉय करेंगे। सो गाइज, आपके लॉजिकल जो आपके कंस्ट्रेंट हैं या जो आपके क्वेश्चंस हैं उनको क्लैरिफाई करने के लिए ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगी।
So in Microsoft Azure guys, जो पहले रहता था वो हमारा था Azure Classic Portal, और आज जो हम यूज़ कर रहे हैं या जब भी आप Microsoft पोर्टल में या Microsoft Azure Portal में लॉगिन करते हैं उसे हम बोलते हैं आर्म या फिर Azure Resource Manager। और इसको समझने के लिए यहाँ पर मेरे पास एक पिक्चर है जो आप देख सकते हैं on the right hand side. यहाँ पर जो पहला और पुराना था वो था क्लासिक पोर्टल, जिसकी स्क्रीन मैं ऑब्वियसली बड़ा करके नहीं दिखा सकता, but I think you get my point, because यहाँ पर बड़ा ईजिली समझ आ रहा है कि कैसे आपके, अ, पोर्टल शो होता था और कैसे आप देख सकते थे। और दूसरा हमारा यहाँ पर है Azure Resource Manager जो आज हम यूज़ कर रहे हैं, ये वो हमारा पोर्टल है। सो गाइस, अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑब्वियसली <laughs> पहला डिफरेंस तो आपको समझ ही आ रहा है कि वो है लुक्स का, क्योंकि Azure Classic Portal, uh, was really great initially और काफ़ी लोगों ने लाइक भी किया था, और even I worked, uh, on Classic Portal. Uh, मैं आपको अगर बात बताऊं, इंस्ट्रक्शंस ओके थी, but I do not, uh, comply with all the settings, because जैसे भी कोई भी रिसोर्स मैं क्रिएट करने की कोशिश करता था Microsoft Azure Portal में, क्लासिक पोर्टल में I mean, तो वहाँ पर थोड़ा सा मुझे लगता था कि इसको बेटर किया जा सकता है। But once they created Azure Resource Manager, it's like wow, I mean they made lots of changes, looks में भी, उसके मैनेजमेंट प्रोसेस में भी, एच टी एम एल को उन्होंने बहुत, अ, अच्छे तरीके से यूज़ किया, because जब भी हम रिसोर्सेज क्रिएट करते हैं हमारा पेज चेंज नहीं होता। ऑन द सेम पेज जो हमारी स्लाइड आती है, like when you create a resource it automatically open a new slide on the right hand side. तो ये जो एक पैटर्न है, ये पैटर्न हमारा मिसिंग था क्लासिक पोर्टल में। ऑब्वियसली मैं ये नहीं कहूँगा कि Classic Portal was bad, obviously initially it was really great, but it certainly does required improvement, और वो, अ, Microsoft ने Azure Resource Manager में की है अनडाउटेडली। सो गाइज, uh, अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑब्वियसली, uh, जितनी मेरी, uh, अंडरस्टैंडिंग है, Azure Classic Portal एक तो इनिशियली था और, uh, कुछ और नॉट कुछ, uh, that's a wrong word, काफ़ी लिमिटेशन थी, जैसे कि रिसोर्सेज क्रिएट करने की लिमिटेशन थी, हमारे बैकएंड के अंदर भी इतनी सपोर्टेबिलिटी नहीं थी। तो ये सारी चीज़ों का एक प्रॉब्लम रहता था जब भी अगर हम फॉर्चून 500 या जो बिग प्लेयर्स हैं, जो बिग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जब वो रिसोर्सेज डिप्लॉय करते थे, या in terms of Azure Resource Manager, अब कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, how much big you are it doesn't matter with Microsoft, आप अपने रिसोर्सेज क्रिएट कर सकते हो विदाउट एनी इश्यू। नाउ ये तो थी एक अंडरस्टैंडिंग रिसोर्स मैनेजर में, अ, Resource Manager की और क्लासिक पोर्टल की। सेकंड है गाइस हमारे रिसोर्सेज की और हमारे रिसोर्स ग्रुप की। नाउ रिसोर्स ग्रुप क्या है? नाउ रिसोर्स ग्रुप को समझने से पहले जब भी हम एक रिसोर्स, अ, मैनेजर पोर्टल को एक्सेस करते हैं, वो एक्चुअली हमारा एक मैनेजमेंट ग्रुप्स के नाम से कंसिडर किया जाता है, बिकॉज हम उसमें एक एडमिन यूजर से लॉग इन करते हैं।
Now login करने के बाद जो सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ हमें काम में आती है वो आती है हमारी subscription. Now subscription I think I don't need to tell you, but just to give you information, वो हमारी हेल्प करता है कि किस टाइप का सब्सक्रिप्शन है, कौन-कौन से रिसोर्सेज हम क्रिएट कर सकते हैं और क्या हमारी फंक्शनैलिटी रहेगी हमारे रिसोर्सेज को क्रिएट करते वक्त। सब्सक्रिप्शन वहाँ पर आपकी हेल्प करता है। दूसरा, सब्सक्रिप्शन आपकी वहाँ भी हेल्प करता है जहाँ पर आपकी कॉस्ट मैनेजमेंट आती है, आपको कितना कॉस्ट रहेगा, बिकॉज कहीं पर जैसे मेरे पास है, uh, Microsoft gives me one hundred fifty dollars in a month, तो मैं कितना भी यूज़ कर सकता हूँ। अगर आपके पास एम सी टी Certification है तो आप एज़्योर पास को यूज़ कर सकते हैं और वहाँ से हंड्रेड डॉलर्स की आपको एक्सेस मिल सकती है आपके अकाउंट से। वो भी एक ईजी प्रोसेस है आपका। तो आप ये चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं एंड, uh, you know, uh, subscription आपकी हेल्प करते हैं आपके रिसोर्सेज क्रिएट करने में। नाउ ऑब्वियसली जैसे ही आपका सब्सक्रिप्शन बना या एक्टिव हुआ, आपके पास परमिशन आ जाती है कि आप रिसोर्सेज क्रिएट कर सकते हैं। ऑब्वियसली अगर आप देखना चाहें तो Microsoft Azure Resource Manager में, uh, मैनेजर में जो लेफ्ट हैंड साइड में है आपका जो थ्री लाइंस आती हैं, तो वहाँ पर आप उसे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर लिखा आएगा create a resource, right. So वो जो क्रिएट अ रिसोर्स पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे टन्स ऑफ, uh, रिसोर्सेज या ऑप्शंस हमारे अवेलेबल होते हैं और वहाँ पर आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन ये रिसोर्सेज तभी आपके क्रिएट होंगे जब हमारा रिसोर्स ग्रुप क्रिएट होगा। Now that's the <laughs> main point. Resource group क्या है गाइस? रिसोर्स ग्रुप हमारा एक, लॉजिकल, uh, एंटाइटी है या फिर एक लॉजिकल, uh, स्पेस है जहाँ पर हमारे रिसोर्सेज एंटर होते हैं और वो स्टोर होते हैं। नाउ आई थिंक इसको समझाने के लिए मुझे एक एग्जाम्पल देना पड़ेगा, उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा। नाउ रिसोर्स ग्रुप को समझाने के लिए फॉर एग्जाम्पल मेरी, uh, कंपनी में दो डिपार्टमेंट हैं, मार्केटिंग, और गाइस थोड़ा स्लो लिख रहा हूँ, सॉरी अबाउट दैट, और मैं ऑब्वियसली माउस से लिख रहा हूँ तो पार्डन माय राइटिंग। दूसरा है गाइस मेरे पास जो डिपार्टमेंट है that is account department. Now मैंने क्या किया, मार्केटिंग डिपार्टमेंट का एक रिसोर्स ग्रुप बनाया, अकाउंट डिपार्टमेंट का मैंने दूसरा रिसोर्स ग्रुप बनाया, विच इज एब्सोल्युटली फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो भी मैं रिसोर्सेज क्रिएट कर रहा हूँ, चाहे मैं हंड्रेड कर रहा हूँ, चाहे मैं टू थाउजेंड कर रहा हूँ, वो मैं इनकी आइडेंटिटी के बेस पे कर रहा हूँ कि अगर आप एक रिसोर्स बना रहे हैं मार्केटिंग का, so please choose marketing resource group. लेकिन अगर आप एक रिसोर्स बना रहे हैं अकाउंट डिपार्टमेंट का, so please choose account resource group, right. अब इसका फायदा क्या है? Because you can easily find out what resources you have in account resource group और अकाउंट डिपार्टमेंट, और जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट में है उन्हें भी आप इजीली जाकर चेक कर सकते हैं। नाउ क्या ये रियल टाइम में आपकी हेल्प करेंगे? देखिए, अगर आप उसे आइडेंटिफाई करना चाहते हैं इन अ लॉजिकल, एंटिटी जो मैंने आपको बताया एज अ रिसोर्स ग्रुप, तो yes it is gonna helpful. Now next question आपका आता है, okay Harsh it is fine, ये तो हो गया, हमें समझ आएगा, लेकिन what about the cost management, क्या वो हेल्प करेगा? गाइस uh, देखिए यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आप एक ही सब्सक्रिप्शन यूज करते हैं नंबर वन और नंबर टू, सो अगर आप एक ही सब्सक्रिप्शन यूज करते हैं for both these as an example resource group, तो यस वहाँ पर आपका कंबाइंड शो करेगा जो टोटल कॉस्ट होगी आपके रिसोर्सेज की। Okay, although there is a solution, मैं आपको बताऊँगा, लेकिन एक दूसरा ऑप्शन भी है और यही एक ब्यूटी है हमारे Azure Resource Management, Manager की या फिर मैनेजमेंट ग्रुप की, कि आप दूसरा ऑप्शन चाहें तो सब्सक्रिप्शन आप मल्टीपल चूज कर सकते हैं। मतलब number one subscription for marketing, number two subscription for accounting. उसका फ़ायदा I think आपको ऑलरेडी पता लग गया है कि उसका फ़ायदा कैसे होगा हमें, क्योंकि आप सेपरेटली बिल्ड कर सकते, बिल्ड कर सकते हैं मार्केटिंग को और अकाउंटिंग को। ये आपको बात हमेशा याद रखनी है। दूसरी चीज़, आपकी जब आप, अगर मान लीजिए आपको आइडेंटिफाई करना है आपके रिसोर्सेज, तो ध्यान रखिएगा जब भी आप मार्केटिंग रिसोर्सेज क्रिएट करेंगे तो आपको नंबर वन सब्सक्रिप्शन ही चूज करना है, because आपके सारे मार्केटिंग के जो रिसोर्सेज हैं वहीं पर अवेलेबल होंगे। ऐसा नहीं है कि you can not create under account subscription, लेकिन जैसा मैंने कहा जब आपकी कॉस्ट मैनेजमेंट की बात आएगी तो वहाँ पर आपको कंफ्यूजन रहेगी कि कितने रिसोर्सेज की अमाउंट मार्केटिंग ने हैंडल कर रखी है अगर आप सब्सक्रिप्शन टू में आपके रिसोर्सेज क्रिएट करेंगे तो। Now obviously <laughs> ये भी क्वेश्चन आएगा, हाँ हर्ष मैं दो सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना चाहता, I want only one, क्या सॉल्यूशन है? Yes guys, we have the solution and that is Azure Tags. So Azure Tag हमारी सर्विस ये कैसे हेल्प करती है, हम हमारे मान लीजिए नंबर टू सब्सक्रिप्शन नहीं है हमारा, राइट, हमारे पास जस्ट नंबर वन सब्सक्रिप्शन है और वहाँ पर मैंने क्या किया, रिसोर्स ग्रुप के साथ साथ हमारे जितने भी रिसोर्सेज क्रिएट हो रहे हैं उनको मैंने टैग दे दिया मार्केटिंग और मैंने अकाउंटिंग। Now उससे होगा क्या, ऑब्वियसली अगर आप पूछेंगे हर्ष अभी तो आपने कहा कि अगर मेरे पास एक सब्सक्रिप्शन है तो उसका बिल कंबाइंड आएगा। Yes you are right, combined जरूर आएगा, लेकिन अगर आपके स्टेक होल्डर या आपकी जो मैनेजमेंट टीम है वो ये चेक करना चाहती है कि मार्केटिंग टीम ने कितने रिसोर्सेज हमारे कंज्यूम किए हैं, तो yes you can do with the help of tag, क्योंकि जैसे आप सब्सक्रिप्शन में जाएँगे, कॉस्ट मैनेजमेंट में जाएँगे, वहाँ पर आप टैग की सर्विस को यूज करके ये एनालाइज कर सकते हो कि मार्केटिंग टीम ने कितना अमाउंट यूटिलाइज किया है in the month of let's say June और जुलाई और सितंबर, जो भी आपकी टाइमिंग्स हैं, तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और गाइज यही चीज़ uh, हमारी आती है under Azure Resource Management.
सो आई थिंक आपको बेसिक आइडिया हो गया है कि मैं यहाँ पर क्या आपको समझा रहा हूँ और आपको ये बात ध्यान रखनी है because अगर आप AZ104 video आपने देखी है, जो हमारी फर्स्ट टू थ्री वीडियोज़ हैं, उनमें आपको ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। But still who is watching only AZ-900, ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल करेगी। सो गाइज आगे चलते हैं and let's try to understand कि कैसे इन चीज़ों को हैंडल किया जाता है या मैनेज किया जाता है। Welcome to Azure Resource Manager. <laughs> आपको पता है कि पहले मैं कहता था welcome to Azure portal, because आज हम वो टॉपिक कर रहे हैं तो मैंने सोचा कि उसी नाम से इंट्रोड्यूस करें। So guys, this is Microsoft Azure Resource Manager और इसी को कहते हैं। और यहाँ पर जितनी भी सर्विसेज आपको दिख रही हैं या जो फीचर दिख रहे हैं वो सारे के सारे हमारे एसोसिएटेड हैं Resource Manager से, या जिसको हम Azure Resource Manager कहते हैं। ऑब्वियसली uh, ये अच्छा है because you can search your all the services जो भी आपकी रन कर रही हैं। यहाँ पर आपके पास जितने भी सब्सक्रिप्शन है, आप देखिए आपका सर्च यहाँ पर चेंज कर सकते हैं कि विद इन वन सब्सक्रिप्शन आपको सर्च करना है आपके रिसोर्सेज, या फिर जितने भी सब्सक्रिप्शन है वहाँ पर आप ये चेंज कर सकते हैं। गाइज यहाँ पर आप अपने क्लाउड शेल को आ, मतलब आप लॉन्च कर सकते हैं और आपको पता है कि कैसे हमारा क्लाउड शेल हमारी हेल्प करता है। It is very much helpful और बहुत ज़्यादा हमारे लिए स्पेशली एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है और आपको ऑलरेडी पता है। दूसरी चीज़ गाइज, हमारे Resource Manager में हमारे पास आता है एरिया नोटिफिकेशन। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ हमारे रिसोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन है और थोड़े वार्निंग भी हैं, साइन भी हैं, और अगर हमारा सक्सेसफुल डिप्लॉय होता है उनकी भी इंफॉर्मेशन यहाँ शो होगी। और ऑब्वियसली अभी मैं इसे डिसमिस करना चाहूँगा because आ, हम कुछ प्रैक्टिस करेंगे तो उसके बारे में फ्यू मतलब न्यू इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए उसके लिए। और उसके साथ साथ गाइज अगर आप Azure Resource Manager में आते हैं तो ये भी एक अलग टाइप की एक एडवांटेज ही है जो क्लासिक में नहीं था कि आप मल्टीपल डायरेक्टरीज को, या इन्हें हम टेनेंट कह सकते हैं, उसे आप यूज़ कर सकते हैं अंडर वन प्लेस। अगर मैं मेरे HarshArena दूसरे टेनेंट में जाना चाहूँगा या डायरेक्टरी में जाना चाहूँगा, I can go there and use all of my resources. बड़ा ही आसान है। सो गाइस ये सारी एडवांटेजेस हमें मिलती हैं हमारे Resource Manager से, और हमें जितने भी न्यू फीचर जो भी Microsoft इंट्रोड्यूस करेगा वहाँ पर ये सारे के सारे फीचर्स हमारे अवेलेबल होंगे। ना उसके साथ साथ अगर हम बात करें, जो स्टार्ट करें हमारे टॉपिक की, वो है हमारा रिसोर्स ग्रुप। Now जैसे मैंने बताया what is resource group, guys ये हमारा एक लॉजिकल एंटाइटी है और ये हमारी लॉजिकल एंटाइटी हमारी हेल्प करती है जितने भी हमारे इंडिविजुअल रिसोर्सेज हैं उन सबको एक कंबाइंड फॉर्म में एक जगह रखने का। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए because जब भी हम आ, हमें हमें अगर एनालाइज करना है कि कौन सी टीम क्या यूज़ कर रही है या फिर आ, कितने रिसोर्सेज क्रिएट हुए हैं, तो लॉजिकल एक अंडरस्टैंडिंग के बेस के ऊपर आप रिसोर्स ग्रुप्स को क्रिएट कर सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं उनके रिसोर्सेज के बारे में।
इसका मतलब क्या है? Let's go to this resource group H V M, और यहाँ पर मैंने एक वर्चुअल मशीन क्रिएट की थी और आप देख सकते हैं कि वहाँ पर एक खाली वर्चुअल मशीन क्रिएट नहीं हुई है। उसके साथ साथ हमारा public IP address, network security group, network interface, disk और वर्चुअल नेटवर्क भी क्रिएट हुआ है। और इनफैक्ट अगर मैं कोई नया रिसोर्स क्रिएट करना चाहूँगा तो मैं ये वाला स्पेसिफिक रिसोर्स ग्रुप चूज कर सकता हूँ और ये हमारी हेल्प क्या करेगा, ये सारे के सारे मुझे अंडर वन रूफ इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, राइट। नाउ ये हमारे इंडिविजुअल रिसोर्सेज हैं गाइस, चाहे हम आईपी एड्रेस की बात करें, चाहे हम अपने नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप की बात करें, बिकॉज अगर जैसे मैं डिस्क पे क्लिक, क्लिक क्रिएट करता हूँ और या क्लिक करता हूँ तो जैसे आप देख सकते हैं इनकी सबकी इंफॉर्मेशन बिल्कुल अलग है और इनको मैनेज अलग तरीके से किया जा सकता है, right. But let me just go back to resource group. So guys, ये पहली चीज़ आपको समझनी है, जितने भी हमारे रिसोर्सेज क्रिएट होंगे उनके लिए हमें रिसोर्स ग्रुप की ज़रूरत है ही है, ताकि लॉजिकली हम उन्हें स-, एक पर्टिकुलर प्लेस में रख पाएँ और अगर हमें कल को एनालाइज करना है हम वो ईजिली कर पाएँ based on resource groups. Now resource group और कहाँ हमारी हेल्प करता है गाइज, जहाँ पर हमारे सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट एनालिसिस आ जाती है वहाँ पर हमारा रिसोर्स ग्रुप हेल्प करता है काफ़ी। लेकिन अब आपने रिसोर्स क्रिएट कर लिए, आपने resource manage, I mean not manager, manager तो ऑलरेडी क्रिएटेड है Microsoft की तरफ से, रिसोर्स ग्रुप आपने क्रिएट कर लिया है। तो अब जस्ट इमेजिन कि आप एक एडमिनिस्ट्रेटर हैं और बहुत सारे रिसोर्सेज आपने क्रिएट किए हैं और अनफॉर्चुनेटली आपने एक परमिशन दी है एक यूज़र को जो आपके रिसोर्सेज क्रिएट और मैनेज करता है। और ऐसा होता भी है बिकॉज आपके पास जूनियर एडमिन भी होते हैं, आपके पास सीनियर एडमिन भी होते हैं और ऑब्वियसली इन सभी चीज़ों के अंदर कभी-कभी क्या होता है, when you are not working some time कुछ लोग मिस्टेक कर देते हैं और एक्सीडेंटली आपके रिसोर्सेज डिलीट कर देते हैं और उसका मतलब you know problem होता ही है। और <laughs> आई थिंक आपको ज़्यादा जो लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनको सिचुएशन का पता होगा, तो रिकवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है गाइज, वो डेटा भी और Microsoft से फिर कॉन्टैक्ट करना भी। तो गाइज उसे बचाने के लिए हमारे पास एक, एक ऑप्शन है हमारे रिसोर्स ग्रुप में और वो है हमारा लॉक्स। सो जैसे ही आप अगर लॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ये काम क्या करेगा, पहले मैं आपको अंडरस्टैंड कर देता हूँ। गाइज लॉक्स हमारा काम करेगा जहां पर भी आ, ये लॉक्स हमारा अप्लाई होगा, उसके बाद इवन दो एजोर एडमिन भी डेटा डिलीट करना चाहेगा या जो रिसोर्सेज हैं उस रिसोर्स ग्रुप में डिलीट करना चाहेगा, नहीं कर पाएगा। Okay, that's the basic understanding of locks. क्योंकि यहाँ पर दो ऑप्शन है वैसे तो, रीड ओनली एंड लॉक और डिलीट। तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पर डिलीट की बात कर रहा हूँ और रीड ओनली आप ऑलरेडी समझ पा रहे हैं कि वो आपका रीड ओनली कर पाएगा और वहाँ पर आपके रिसोर्सेज को राइट या अपडेट नहीं कर पाएगा।
सो गाइज, लॉक्स को अप्लाई करने के दो ऑप्शन हैं। Either you can apply on the you know resource group directly, obviously one option is this. Second is directly on subscription. Now इन दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर मैं लॉक अप्लाई करूंगा HVM resource group पे, तो उससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई डेटा डिलीट करना चाहूँगा HVM में या फिर कोई भी रिसोर्स मैं डिलीट करना चाहूँगा HVM में, वो मुझे अलाउ नहीं करेगा इस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप में। लेकिन अगर मैंने सब्सक्रिप्शन पे अप्लाई किया लॉक, तो क्या होगा, चाहे मेरे पास 1000 रिसोर्स ग्रुप्स हों, ऑटोमेटिकली उसके ऊपर लॉक आपका अप्लाई हो जाएगा। तो फिर किसी और रिसोर्स ग्रुप से भी आप अपने रिसोर्सेज को डिलीट नहीं कर पाएंगे या एक्सीडेंटली कोई और नहीं कर पाएगा। और अगर आपको करना है delete, then you have to remove the lock, और उसके बाद आपको ये, अ, परमिशन होगी डिलीट करने की। Let me show you. तो इसे अप्लाई करने के लिए गाइस यहाँ पर ऐड करेंगे आप लॉक का कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे कि, अ, like do not delete as an example, आप कुछ भी दे सकते हैं। So lock type as I said दो ऑप्शन है, रीड ओनली और डिलीट। मैं यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन करता हूँ एंड जस्ट क्लिक ओके। हमारा सिंपल सा लॉक अप्लाई हो गया है और मेरा जो स्कोप है अप्लाई होने का, ये परमिशन या ये सेटिंग, ये हमारी सिर्फ और सिर्फ एक रिसोर्स ग्रुप पे है जो कि है HVM। Now जैसे कि आप देखते हैं कि पहले क्या था, अगर मैं ये लॉक नहीं लगाऊंगा और मैं जस्ट डिलीट रिसोर्स ग्रुप पे जाऊंगा और यहाँ पे रिसोर्स ग्रुप का नाम लिखूंगा HVM as an example, अगर ये लॉक नहीं होगा, आप इसे गलती से डिलीट कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। लेकिन फिलहाल हमारा लॉक है, तो मैं यहाँ पर, आ, अगर मैं रिव्यू करूंगा मेरे नोटिफिकेशन में, तो ये बताएगा कि the resource group HVM is locked and can't be deleted. ये क्यों है? Because इसके ऊपर लॉक लगा हुआ है। सिमिलरली गाइज, अगर मैं कोई भी, आ, रिसोर्स को या फिर मैं एग्जांपल के लिए VM को डिलीट करना चाहता हूं, just click delete and type yes, because मैं चाहता हूं ये डिलीट हो, तो ये हमारी डिलीट नहीं होगी और आपको ये एरर शो करेगा। अगर मैं नोटिफिकेशन में जाऊंगा तो वहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आया है HarshArena VM the scope subscription blah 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 blah. ये लोकेशन है हमारे एक, अ, मतलब मेरे रिसोर्स ग्रुप की। Can not perform delete operation because following scope are locked. तो गाइज यहां पर आप जो एक्सीडेंटली, अ, डिलीशन की बात करते हैं आपके रिसोर्सेज की, वो आपकी हेल्प होगी अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो। और गाइज आपकी जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए जो एग्जाम देना चाहेंगे वहां पर भी एक या दो क्वेश्चन लॉक से रिलेटेड आते हैं over resource group, so be careful और थोड़ा सा आपको अच्छे से पता होना चाहिए। एंड I highly recommend, आसान है, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत मुश्किल चीज़ है, just a very simple thing, लेकिन मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक बार ट्राई ज़रूर करें इसे प्रैक्टिस करने की।
सो आई थिंक आपको अब समझ आया है रिसोर्सेज हमारे इंडिविजुअल रिसोर्सेज, चाहे कोई भी हो, यहाँ पर आप सारे रिसोर्सेज देख पा रहे हैं, ये रिसोर्स है और रिसोर्स ग्रुप जो कंबाइंड, इंफॉर्मेशन, सेव करता है हमारे हर एक रिसोर्स की, ताकि हम उसे लॉजिकली आइडेंटिफाई कर पाएँ easily, right. Okay, now let's go back to home. और गाइस ये तो था हमारा रिसोर्स का, लेकिन उसके साथ साथ हमारा टैग्स। Now tags को समझने से पहले हम समझना चाहेंगे कि सब्सक्रिप्शन क्या है और कहाँ से एक्सेस होता है और कैसे इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिलेगी। सो गाइज, uh, आपकी जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए पहले <laughs> मैंने AZ-104 में सब्सक्रिप्शन और रिसोर्स ग्रुप्स पे एक डिटेल में वीडियो बनाई है। I highly recommend आप वो जाके देखें, आपको सारा कुछ क्लियर होगा जो आज हम कर रहे हैं। और जिन्होंने देखी है <laughs> आई एम प्रीटी श्योर आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस फील हो रहा होगा, हाँ ये तो पता है यार, ये तो ऐसे होता है, okay that's fine, I am happy for you and keep learning and, uh, yeah let's move forward. So <laughs> जो गाइस पहली बार कर रहे हैं तो हमने उनके लिए क्या करना है कि जो, uh, सब्सक्रिप्शन है, या तो हम यहाँ डायरेक्टली नेविगेट कर सकते हैं हमारे सब्सक्रिप्शन से, either you can go to three lines on the left hand side and go to cost management and billing. आप जैसे यहाँ पर जाएँगे तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आएगा हमारे सब्सक्रिप्शन का। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास दो सब्सक्रिप्शन है एंड दोनों ही हमारे एक्टिव हैं। अगर मैं पहले की बात करूं सो पहले सब्सक्रिप्शन में जाएँगे जो हमारा स्टार्ट होता है ई फाइव से और सब्सक्रिप्शन आईडी एंड होती है टू फाइव से। सो यहाँ पर जाके चेक करेंगे हमारा कितना कंज्यूम हुआ है अभी तक का, जो भी हमारे रिसोर्सेज क्रिएट हुए हैं। क्योंकि गाइज मुझे $150 मिलते हैं, सो मैं ज़रूर चेक करना चाहूँगा कि कितने यूटिलाइज हुए हैं। हम्म, there is no active resource emitted usage yet. Okay, okay, wow, I have 150 credit. Guys, I'm too good because मैं प्रैक्टिस भी करता हूँ, डिप्लॉय भी करता हूँ। देखिए मेरे पास पूरे क्रेडिट हैं। मेरा जब तक ये क्रेडिट है, I mean I am saved because मैं अपने, मैं अपने जो सब्सक्रिप्शन है उसको यूज़ कर सकता हूँ। Anyway, let's, let's go back to cost management and billing again and, uh, दूसरा ट्राई करते हैं कि वहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी कि नहीं। एंड आई थिंक आपको मैं जो दिखाना चाहता हूँ वो यहाँ पर, या यहाँ पर दिख रही है गाइस। सो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास जो कॉस्ट एनालिसिस है, कॉस्ट बाय रिसोर्स, जो ये जो रिसोर्स हमारा यूटिलाइज हुआ है, अगर मैं इस पर क्लिक भी करूंगा तो ये हमें ये बताएगा कि 84.2% हमारा ये वाला जो रिसोर्स क्रिएट हुआ है उसने यूज़ किया है और बाकी का जो हमारा यूटिलाइजेशन है वो हमारे इससे है। अब मैं इसके ऊपर एक बार आपको थोड़ा और डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। टोटल मेरे पास $150 हैं, उसमें से मेरे पास जो अभी रिमेनिंग है वो 149.77 एंड मेरी जो यूटिलाइजेशन है वो है 0.31। ऑब्वियसली मैंने अभी रिसेंटली, अ, एक रिसोर्स बनाया है जो वर्चुअल मशीन है, थोड़ा टाइम लेगी, लेकिन अगर कल आके देखेंगे तो ये जो वैल्यू है यहाँ पर ये थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन थोड़ा सा और डिटेल में चलते हैं। On the left hand side guys आपको चेक कर, आपको क्लिक करना है कॉस्ट एनालिसिस का।
क्योंकि जैसे आप कॉस्ट एनालिसिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि ऑटोमेटिकली जो मेरे based on location, based on storage, based on resource group, जितने भी यूटिलाइजेशन है मेरे रिसोर्सेज की वो सारी की सारी आपको शो करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं बेस्ड ऑन सर्विस नेम, मैं कोई भी चीज़ चेक करना चाहूँगा, फॉर एग्जाम्पल, uh, रिसोर्स, सो ये बेस्ड ऑन रिसोर्सेज मुझे बताएगा कि कितने मेरी यूटिलाइजेशन है, किस किस की क्या क्या है। ऑब्वियसली मेरे पास अभी मेन रिसोर्स ये है, इसी की यूटिलाइजेशन काउंट हुई है, तो आप ये रिव्यू कर सकते हैं। लोकेशन, मैं अगर आपको बताऊं कि, uh, example, example, hmm, okay, based on frequency क्या कुछ शो होगा। So it can show me details according to that. I think you get my point. यहाँ पर आप यूसेज चेक कर सकते हैं, आप, uh, लोकेशन वाइज चेक कर सकते हैं, रिसोर्स ग्रुप नेम के बेसिस पे चेक कर सकते हैं। और गाइज उसके साथ साथ, uh, अगर आपके पास मल्टीपल सब्सक्रिप्शन है तो यहाँ पर आपको कंबाइंड फॉर्म में शो हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है। Otherwise if you want to see you can also check based on tags, because जैसे आप ग्रुप बाय नेम में आएंगे, थोड़ा नीचे जाइए, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टैग, राइट। और गाइज टैग्स को समझने के लिए पहले मुझे जाना पड़ेगा रिसोर्स में और वहां पर मुझे कुछ टैग्स क्रिएट करने पड़ेंगे। सो, एक बार दोबारा से हमारे रिसोर्स ग्रुप में चलते हैं और वहां पे हमारे कुछ टैग्स क्रिएट करते हैं जिससे आपको समझ आए कि उसका हेल्प क्या है, उसका पर्पस क्या है। सो, जैसे कि आप हमारे एच वी एम जो भी हमारा रिसोर्स ग्रुप है उसमें गए आप, उसके बाद आपके, आपको चूज करना है, कोई भी आप चूज कर सकते हैं। For example, HarshArena V M as an example. वैसे गाइज मैंने एक टैग ऑलरेडी असाइन किया हुआ है marketing cost centre 1107 as an example. आप चाहो तो और भी टैग्स क्रिएट कर सकते हो, जैसे कि मैं एक और टैग क्रिएट करना चाहूंगा, HarshArena V M, right. बहुत ही सिंपल है। और HarshArena वी एम के साथ मैं यहाँ पर कॉस्ट सेंटर करना चाहूंगा, या फिर पर्पस क्या है, ये है मेरा, आ, ओके, क्या लिखेंगे guys, I mean anything, anything, okay, we, that's it. <laughs> Okay, मेरे दिमाग में अभी एकदम से नहीं आया, so I just type we and as soon as you identify just click apply. Now उससे क्या होगा कि ये जो मेरा रिसोर्स है वहां पर मेरे पास ये टैग एच, एच ए वी एम और वी भी अप्लाई हो जाएगा, ऑल्दो मार्केटिंग भी है। अब इसे आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, अब इसे हेल्प कैसे होगी हमारी। सो गाइज उसके लिए पहले होम पे आइए और यहां पर सर्च कीजिए टैग्स, because tags एक सर्विस है और यहां पर उस सर्विस पे आपको जाना है। So as soon as you click on tags, यहां पर आप देख पाएंगे कि जो भी मैंने मल्टीपल टैग्स क्रिएट किए हैं उन सब की इंफॉर्मेशन यहां पर है। अगर आप एनालाइज करना चाहते हैं कि जो अभी अभी हमने H A V M W E नाम से हमने जो टैग बनाया था उस पर कौन कौन से रिसोर्सेज है। Just click on that and as you can see guys हमारे पास वीएम यहाँ पर शो हो रही है। और अगेन एज एन एग्जाम्पल अगर मैं किसी और टैग में भी जाता हूँ सो वहाँ पर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मल्टीपल आपके जो रिसोर्सेज हैं वो आपके टैग्ड हैं। नाउ जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे मार्केटिंग, अकाउंटिंग, सेल्स, ये सारे के सारे टैग्स मैं क्रिएट कर सकता हूँ और हमारे रिसोर्सेज को असाइन कर सकता हूँ। उसका फायदा आप एक टैग्स में आके ये एनालाइज कर सकते हैं, हम्म ओके ये रिसोर्सेज है। फॉर एग्जांपल अगर सेल्स टीम के किसी पर्सन ने आपसे कांटेक्ट किया है तो आपको सारे के सारे रिसोर्सेज में जाने की जरूरत नहीं है आइडेंटिफाई करने के लिए। आपको बस ये पता होना चाहिए कि which team you belongs to. वो कहेगा sales, then just come to sales और लाइक कम टू मार्केटिंग, और आप चेक करेंगे ओके आप कौन से रिसोर्स की बात करें जो मुझे डिलीट करना है। Select the resource, delete, modify, update, जो भी आप करना चाहते हैं, तो आपको काफी ज्यादा फायदा होगा अगर आप ये फॉलो करते हैं तो। नाउ एक अनदर उसका एडवांटेज भी है हमारे टैग्स का, अगर आप मल्टीपल सब्सक्रिप्शंस यूज नहीं करना चाहते गाइस तो आप टैग्स को यूज करके भी आइडेंटिफाई कर सकते हो आपके कॉस्ट कि मार्केटिंग ने कितना एनालाइज किया है या आप, आपके मार्केटिंग का कितना कॉस्ट है, सेल्स का कितना कॉस्ट है, ये सारी इंफॉर्मेशन। उसके लिए let's go to subscription first. Subscription में मैं as an example first subscription में जाऊंगा और यहां पर मेरे पास है कॉस्ट एनालिसिस, राइट, जहां पर हम पहले भी थे। सो, यहां पर गाइस थोड़ा सा वेट करेंगे, ये कुछ हमारे इंफॉर्मेशन एनालाइज करके हमें शो करेगा और शो करने के बाद जैसे शो होती है हमें ग्रुप बाय यहां पर हमें आना है और यहां पर मेरे को क्लिक करना है और सबसे आखिरी में आना है जो कि हमारा टैग। जैसे क्लिक करेंगे वो जितने भी टैग्स हैं उनको वो आइडेंटिफाई करेगा। गाइज रिमेंबर वन थिंग, अगर आप अपने टैग्स को शो करवाना चाहते हैं under subscription, some time you also have to wait for 24 hours. 24 hours के बाद आपको यहां पर वो दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आपने इमीडिएटली बनाया और आप चाहेंगे कि इमीडिएटली सर्विस अप करें, नहीं, because Microsoft बैकएंड के ऊपर एक सर्विस पर्ज करता है, एक डिप्लॉय करता है, वो ऑटोमेटिकली आपके रिसोर्सेज को अपडेट करके आपके सब्सक्रिप्शन के अंदर वो इंफॉर्मेशन सिंक कर देता है। तो वो अभी ऑब्वियसली नहीं है, तो मैं आपको रिसोर्स वो शो नहीं कर पा रहा मार्केटिंग एच वी एम जो हमने क्रिएट किया। लेकिन अगर मैं इस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप जो ऑलरेडी बना हुआ है उस पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकेंगे कि ये उसको एनालाइज करके बेस्ड ऑन जो मेरी यूटिलाइजेशन है वो मेरे को शो करना शुरू करेगा, राइट। एक्चुअल कॉस्ट, ये हमारा अमोर्टाइज्ड कॉस्ट, ये पूरा एनालाइज करके मेरे को बताएगा कितनी बन सकेगी, कितना होगा। तो I think you can play around with the subscription place here और आपको काफ़ी कुछ uh, देखने को और सीखने को यहाँ पर मिलेगा, राइट।
सो गाइज, uh, ये था और आपको I am pretty sure आपको समझ ज़रूर आया होगा कि मैं यहाँ पर किस किस टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पर हमारा रिसोर्स कवर हुआ है जो इंडिविजुअल, इंडिविजुअल रिसोर्स है, आप कोई भी क्रिएट कीजिए वो सारे रिसोर्स में कंसिडर किए जाएँगे। रिसोर्स ग्रुप है वो आपकी एक लॉजिकल आइडेंट-, आइडेंटिटी तो नहीं कहूँगा, एंटाइटी है जहाँ पर जितने भी रिसोर्सेज हैं उनकी इंफॉर्मेशन वहाँ पर सेव होती है। फिर आता है हमारा टैग्स। टैग्स गाइज, या it is really great, uh, because मैं अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की बात करूँ तो सभी के सभी वो यूज़ करते हैं टैग्स को, and highly recommend you also to use it. And fourth है गाइज हमारा सब्सक्रिप्शन। वैसे हम वो बहुत ज़्यादा डीप डाउन में नहीं गए, but as a part of AZ-900 it is good, we are good here. So guys अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो है हमारा आर्म टेम्पलेट, और समझते हैं कि वो क्या है और कैसे हमारी हेल्प करता है into day to day life in Microsoft Azure. So after understand Azure Resource Manager, the next topic we have is Azure Resource Manager templates. Obviously इस नाम से आपको थोड़ा <laughs> इजी होगा कि क्या है, because finally आपको ये तो पता लग गया है कि आर्म क्या है या Azure Resource Manager क्या है, और उसके बाद तो जस्ट टेम्पलेट से याद करना है। <laughs> बाय नेम से भी आपको ये भी समझ आ रहा है कि टेम्पलेट एक कोई बड़ी चीज़ नहीं है, just like, uh, you have the Azure configuration with you, and मैं यहाँ पर रिसोर्सेज की बात कर रहा हूँ और उसे मैं कंबाइन करके मैं एक टेम्पलेट में सेव करता हूँ ताकि अगर मुझे दोबारा से सेम कॉन्फ़िगरेशन यूज़ करनी पड़े मैं जस्ट उस टेम्पलेट को रन करूँ और मुझे कोई चेंजेस ना करने पड़े, obviously with required name changes, और बाकी सब ऑटोमेटिकली मेरा डिप्लॉय हो जाए। This is how and this is what it is use for. Now इसको थोड़ा समझने के लिए मैं एक एग्जांपल दूँगा यहाँ पे आप लोगों को। मान लीजिए कि मेरे पास एक सर्वर है फ्रंट एंड, ऑब्वियसली मैं एक वेबसाइट डिप्लॉय कर रहा हूँ, और मेरा एक दूसरा सर्वर है वो है मेरा back end, wow very in bad shape, <laughs> और तीसरा मेरा है SQL server, right. So now अब हुआ क्या, इन सर्वर पे मैंने बहुत सारे चेंजेस किए, बहुत कुछ अपडेट किया, आईपी एड्रेस किया, सेटिंग्स की, और, आई मीन जो भी मॉडिफिकेशन मैं कर सकता था वो भी किया। और उसके साथ साथ गाइज मैंने, uh, इनको एसोसिएट किया कुछ मेरे इंटरनेट पियरिंग से, Microsoft पियरिंग से, या फिर Microsoft एंड पॉइंट से, या कोई भी नेटवर्क चेंजेस किए। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैंने पहली बार की है। अब ऑब्वियसली मैं, मुझे पता है कि अगर कंपनी की रिक्वायरमेंट हुई तो ये चाहेंगे कि सेम चीज़, मतलब जो ये सारी की सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर की हैं वो सारी की सारी वो चाहेंगे कि मैं दूसरे रीजन में भी डिप्लॉय करूँ, या मेरे पास एक ऑप्शन है I should start from scratch, क्योंकि मुझे पता है कैसे करना है। Otherwise just save all that information in ARM template at <laughs> <laughs> शॉर्ट फॉर्म। तो <laughs> उसके बाद क्या होगा कि आप इस टेम्पलेट को यूज करके जस्ट आपने क्लिक करना है क्रिएट, दैट्स इट गाइस, कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपको क्लिक करना है क्रिएट। एंड फिर क्या होगा, ये सारी की सारी सेटिंग्स जो भी आपने की थी ये ऑटोमेटिकली आपकी क्रिएट हो जाएगी without any issue. <laughs> Isn't it great? Because मुझे बहुत अच्छा लगा था जब ये बात मुझे पहली बार पता चली कि वी हैव दिस ऑप्शन, और आई थिंक हम सबको यूज़ करना चाहिए ताकि इंस्टेड ऑफ बार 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 हमें, अ, मॉडिफिकेशन करनी पड़े in the real time world, वहाँ पर आपकी ये deployment और ARM Templates आपके काफ़ी हेल्प करेंगे। सो, वहाँ पे सबसे पहला गाइस ऑब्वियसली जो मैं आपको बता चुका हूँ कि क्यों यूज़ करना है, helps in repeatedly, uh, deploy solutions to the cloud and know their infrastructure in, uh, is in a real reliable state, because आप ये ऑलरेडी चेक कर चुके हैं कि सब कुछ ठीक चल रहा है, आपको जस्ट रीडिप्लॉय करना है और उसके लिए आपने एक टेम्पलेट क्रिएट किया है, राइट। नाउ इसको समझाने के लिए मैं एक काम करता हूँ, मैं एक बार, uh, आपको पावर पॉइंट ओपन करता हूँ। वहाँ पे आपको वाओ Microsoft पावर पॉइंट मैंने शायद पहले ट्राई किया था। ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Microsoft पावर पॉइंट का ये मेरा स्क्रीन है, और अगर मान लीजिए कि मैं इसको कहता हूँ, वैसे तो Microsoft थीम्स कहता है इनको, but for me these are templates, क्योंकि पहले इन्हें टेम्पलेट्स ही कहा जाता था। So as soon as I click on this template, let's say double click, तो अभी क्या होगा कि यहाँ पर मेरे पास जस्ट ये इंफॉर्मेशन है, तो मुझे क्या करना है, so like right, you understand my point, मुझे जस्ट वेलकम टू, ये जो कलर है, बैकग्राउंड है, ये जो, अ, मैंने जो लिखा है या जो फॉर्मेट है, ये मुझे नहीं क्रिएट करना पड़ेगा because I have already done that very first time. So जब नेक्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प लगेगी, and that's how these templates are gonna help you guys. So please, uh, ये आपको आना चाहिए। <laughs> आई थिंक आना चाहिए तो क्या आप ऑब्वियसली लर्न करना चाहेंगे ही, बिकॉज रियल वर्ल्ड में ARM Templates की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, स्पेशली जब आपको हाई एंड लेवल पे कोई भी रिसोर्सेज डिप्लॉय करने हो तो। अभी मैं आपको शो करता हूँ कैसे आपकी हेल्प करेंगे और कहाँ कहाँ से ये इन्फॉर्मेशन आपको शो होगी। Now second thing guys, uh, automate deployment. Obviously ये भी आपको पता है कि मैंने आपको बताया कि अगर आपने एक बार टेम्पलेट, आपके जो एजोर टेम्पलेट है या ARM टेम्पलेट है, उसको अगर आपने सेव कर लिया तो नेक्स्ट टाइम आपको, uh, ऑब्वियसली, uh, कुछ करना नहीं पड़ेगा, जस्ट, uh, फॉलो that जो मैं आपको अभी दिखाने भी वाला हूँ। तो just double click on that and automatically it goes to Microsoft Azure and simply start create. <laughs> That's it, it automatically create for you. Obviously अगर आप पैरामीटर्स चेंज करना चाहते हैं तो या वो आपका, आ, आपकी मर्जी है, you can do that. Now one more interesting thing guys कि ये जो आपकी, आ, ARM Templates है, ये आपके सारे के सारे, आ, सेव होते हैं in a JSON format. Just remember this, it's very important. And, uh, या इट्स अ जावास्क्रिप्ट। सो आप, आप सोचेंगे हर्ष, ओके, अगर मुझे जावास्क्रिप्ट या जेसन नहीं पता तो <laughs> ऑब्वियसली गाइस नो वरीज, मैं कोई स्पेशलिस्ट नहीं हूँ, मुझे कुछ इतना नहीं आता है। <laughs> थोड़ा बहुत चीज़ें ठीक है, थोड़ी बहुत बेसिक, बहुत ही बेसिक पता है, बट इतना नहीं आता है। लेकिन still Microsoft is here to help you. You don't need to remember JSON, uh, language और I mean JSON format और, और एनी काइंड ऑफ लैंग्वेज। आप जस्ट एक प्रोसीजर को फॉलो कर सकते हैं और ऑब्वियसली थोड़ी कॉमन, uh, अंडरस्टैंडिंग यूज करके जस्ट आपको पैरामीटर्स ही चेंज करने हैं, ऑटोमेटिकली वो पैरामीटर्स आपके टेम्पलेट में सेव हो जाएँगे और नेक्स्ट टाइम आपको जस्ट अपडेट करना है। सो, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, जेसन, uh, फॉर्मेट में, uh, सेव होता है और जैसे मैंने कहा, it you should not be an expert और even the beginner, uh, in language, because अगर आपको नहीं आता इट्स फाइन, बिकॉज मैं अभी आपको शो करूंगा कि कहाँ से ये इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं और कहाँ कहाँ ये अपडेट्स आपके लिए अवेलेबल हैं। So yeah guys, one more thing before, uh, to go to the practical, आपको इतना ही जानना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा, uh, आपके माइंड में, uh, चीज़ें मतलब ज़रूरी नहीं है उन चीज़ों का, just to tell you that. So please go through, uh, this information और आपको काफ़ी हेल्प होगा, uh, अगर आप ये नॉलेज रखेंगे। और ARM templates is a saviour for all the administrators. सब लोग जो मेरे फ्रेंड्स हैं या जो भी, uh, जिनके साथ मैं काम करता था पहले, वो सब के सब ये जानते हैं कि Harsh, ARM templates is really really helpful for them, specially जब आपको थोड़ा सा अपने लिए टाइम चाहिए। और I think it is not a bad idea, क्योंकि जब नेक्स्ट टाइम आपको डिप्लॉय करने को बोलें तो just use ARM templates and click create, that's all you have to take care of, right? Okay, <laughs> now let's move forward and try to learn कि कैसे और कहाँ पे ये इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। Alright guys, so now, uh, हमें समझना है कि ARM templates कैसे हेल्प करते हैं और कहाँ पर ये इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। सो, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो लिंक है azure dot Microsoft dot com slash E N dash I N या फिर U S slash resources slash templates. So जैसे ही आप इस लिंक पे जाएंगे तो यहाँ पर ये आपको स्क्रीन दिखेगी और गाइज यहाँ पर आपके ARM टेम्पलेट जो वेरीफाइड टेम्पलेट हैं वो अवेलेबल हैं। यहाँ पर एक टेम्पलेट नहीं, यहाँ बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं और आपके रिक्वायरमेंट के बेसिस पे हैं और ऑब्वियसली ये सारे वेरीफाइड हैं, तो मतलब क्या है, जब भी आप इन्हें डिप्लॉय करेंगे आपको कोई एरर ऑफ मैसेज देखने को नहीं मिलेगा, आपकी सक्सेसफुल deployment होगी ही होगी। और यस, ये हेल्पफुल भी बहुत रहते हैं। तो आपको जो ऑलरेडी शेयर पॉइंट में है या काफका या कोई भी एक डिफरेंट टाइप की, अ, रिक्वायरमेंट उनकी रहती है, अगर वो डिप्लॉय करना चाहते हैं, सो आई हाईली रिकमेंड आप चेक करें कि क्या आपके टेम्पलेट्स यहाँ पर अवेलेबल है कि नहीं है। टिल डेट गाइस यहाँ पर 1217 क्विक स्टार्ट Templates अवेलेबल हैं और ये हमारी गैलरी में अवेलेबल है और ऑब्वियसली आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास शेयर पॉइंट 2019 को फुली कॉन्फ़िगर करने के ऑप्शन हैं। यहाँ पर आप काफका ऑन यूबंटू वीएम्स पे भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं।
और आई I mean mean, अलग अलग टाइप की यहाँ पर आपके पास deployment अवेलेबल है। अगर मैं यहाँ सी ऑल करता हूँ तो यहाँ पे कैटेगराइज्ड इंफॉर्मेशन भी आपको दिख जाएगी कि किस टाइप के आपको इंफॉर्मेशन बनाने हैं। फॉर एग्जांपल पावर बीआई, मेरे पास कितने टेम्पलेट हैं? मेरे पास एक ही है, create a Power BI workspace collection using a template. तो ये ऑलरेडी वेरीफाइड है फ्रॉम Microsoft और इसे यूज़ करके मैं क्रिएट कर सकता हूँ, right. So let me just come back come back and मैं यहाँ पर कुछ शो करना चाहता हूँ आपको एक ईजी अंडरस्टैंड करने के लिए। सो गाइज, अगर आप इन्हें टेम्पलेट को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको प्रोसेस क्या करना है। मान लीजिए SharePoint, it takes lots of time, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं, बट फिलहाल deploy a simple Windows VM would be the nice option, ताकि हमें ये पता चले कि हम क्या कर रहे हैं। सो क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ इंफॉर्मेशन होगी और ये भी बताएगा कि कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं जो आप चेंज कर सकते हो। It's all up to you obviously, और जहां आपको ठीक लगे वहां पर वो चेंजेस कर सकते हो। Use this template via PowerShell, आप PowerShell के थ्रू भी ये चेंजेस कर सकते हैं। Just copy these commands and paste, job done, that's it. और command line obviously cloud shell जो हमारी बैश है वहां पर भी आप इसे यूज कर सकते हैं, या फिर C L I, Azure C L I है वहां पर भी। फिलहाल मेरे पास दो ऑप्शन है। ब्राउज ऑन गिटहब, मैं ज़रूर दिखाना चाहूँगा गिटहब में क्या है। So click on browse on GitHub और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये जितने भी टेम्पलेट्स आपके अवेलेबल हैं उनकी प्राइमरी इंफॉर्मेशन गिटहब पे ही अपलोडेड है, because यहाँ पर जो लोग इसे अपलोड करते हैं वो वेरीफाई करते रहते हैं कि क्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, because जैसे जैसे Microsoft Azure Resource Manager में कोई चेंजेस करता है, अपडेट करता है, they also need to make sure कि टेम्पलेट्स के अंदर अप टू डेट चेंजेस होने चाहिए। तो आपको मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ आके ज़रूर चेक करें एक बार। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास इनफैक्ट और ऑप्शन है, deployed in Azure, deploy to Azure government या विजुअलाइज। आप चाहें तो ये रिव्यू करके चेक भी कर सकते हैं। Anyway let me just go back और यहाँ पर मेरे पास जो डिप्लॉय इन एज्योर था या टू एज्योर था, मैं उस पर क्लिक करूँगा। तो वहाँ पर क्लिक करने के बाद uh, यहाँ पर हमारा ये ऑटोमेटिकली रिकॉग्नाइज करेगा मेरा अकाउंट जो लॉग्ड इन है और ऑटोमेटिकली डायरेक्टली वीएम की deployment पे आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या क्या है, आपको सिंपली चूज करना है रिसोर्स ग्रुप जो कि एक पैरामीटर है, user name let's say test three four, अगर ये ठीक है तो इट्स फाइन, और obviously password. Okay, let me just type in correctly because आप सबको पता है कि मेरी टाइपिंग कितनी अच्छी है, सो <laughs> मैं यहाँ पर आपको बोर नहीं करना चाहता। एनीवे anyway, मैंने यहाँ पर सब इंफॉर्मेशन सेलेक्ट की, दैट्स इट. एंड उसके बाद टोटल कितने रिसोर्स डिप्लॉय होंगे, सिक्स रिसोर्सेज। चाहें तो आप इन्हें एडिट भी कर सकते हैं, तो जैसे कि एडिट टेम्पलेट, और गाइज यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिल रहा है, ये है हमारी जेसन फॉर्मेट, राइट। सो यहाँ पर आप सारे के सारे चेंजेस कर सकते हैं कि आपको किस टाइप की इंफॉर्मेशन अपडेट करनी है। और जैसे कि आप देख सकते हैं मुझे जेसन की नॉलेज होने की ज़रूरत नहीं है, because ये मैंने कोड लिखे नहीं है। Microsoft is helping me out कि हाँ भाई आपके लिए मैंने लिख दिया है, you just need to at least update it. और जब आपके पास अपडेट हो जाए, क्योंकि यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, 6 रिसोर्सेज हमारे डिप्लॉय होंगे। अगर आपको लगता है कोई और रिसोर्स ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं आफ्टर मॉडिफाई इंफॉर्मेशन। और अगर सारी की सारी कुछ चीज़ें आपकी ठीक हैं, so come back and just click review and create, that's it. <laughs> So आप देख सकते हैं गाइस कितना ईजी है जस्ट आपके क्लिक करना। मैंने कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी, बस मैंने यूजर नेम पासवर्ड ऑब्वियसली वो रिक्वायर्ड है और किस रिसोर्स ग्रुप में मुझे ऐड करना है। मैंने जस्ट क्रिएट पे क्लिक किया और ऑटोमेटिकली मेरी वीएम क्रिएट हो गई। कितना सिंपल है गाइस आर्म टेम्पलेट को यूज करके आपके डिप्लॉयमेंट करना। और मैं यही कह रहा था, हम एडमिनिस्ट्रेटर्स को थोड़ा सा रेस्ट करने की भी जरूरत है। <laughs> Okay, so guys this is one thing जो हम क्विक टेम्पलेट से कर सकते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पर हमारे पास, अ, एक Microsoft Azure Portal में भी ऑप्शन है टेम्पलेट deployment का। वो कैसे है और कहाँ से है, उसके लिए लेफ्ट हैंड साइड में ये 3 जो लाइंस हैं वहाँ पर जाना है आपने और क्रिएट अ रिसोर्स पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखना है Templates, राइट। सो यहाँ पर टेम्पलेट जैसे लिखेंगे डिप्लॉय यूजिंग कस्टम टेम्पलेट, ये जो फर्स्ट ऑप्शन है ये आपको चूज करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी कुछ सिमिलर इंफॉर्मेशन ही शो करेगा। पहले तो आपको मैं ये दिखाना चाहूंगा कि कौन-कौन से और टेम्पलेट्स आपके अवेलेबल हैं, जो क्विक टेम्पलेट्स तो नहीं है बट टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं। सो ये ऑफर्स हैं, तो यहाँ पर आपके पास सर्विसेज अवेलेबल हैं। आप क्या क्रिएट करना चाहते हैं तो ये सारी सर्विसेज आप मार्केट प्लेस से डिप्लॉय कर सकते हैं। दूसरा, आ, मैं अगर आपके वापस लेके जाऊं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्रिएट पे, टेम्पलेट क्रिएशन पे। तो यहाँ पर आप अपना खुद का टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको, आ, you know code editor मिल जाएगा और ऑब्वियसली अगर आपको जेसन की नॉलेज है आप क्रिएट कर सकते हैं। Create a Linux machine, Windows machine, quick steps हैं, वेब ऐप। और दूसरा हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर क्विक स्टार्ट टेम्पलेट जो है यहाँ पर आप जाके सर्च कर सकते हैं और you can see guys हमारे पास कितने सारे मतलब क्विक स्टार्ट्स गाइडलाइन है और यहाँ पर आप कोई भी चूज कर सकते हैं, कोई भी जो आपको ठीक लगे। और अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, यहाँ पर मैं सर्च करूंगा रेड हैट और रेड हैट के अंदर मेरा 3 टीयर I A S V Ms हैं। Obviously I can choose this template for deployment और I can start just editing this deployment. So जैसे मैं एडिट पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे कितने सारे हमारे रिसोर्सेज ऑटोमेटिकली क्रिएट हो रहे हैं फ्रॉम दिस टेम्पलेट, और मुझे कुछ नहीं करना, जस्ट क्लिक क्रिएट पे करना है क्लिक। ऑब्वियसली मैं चाहूंगा कि कुछ मॉडिफाई करें हम वैल्यू, और ये एक बार है, और जैसे आपका हो गया जस्ट क्लिक डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद नेक्स्ट टाइम आपको ये सारे रिसोर्सेज को कुछ भी नहीं करना, just modify information and start creating. आपका बहुत सारा वक्त और टाइम ये सेव करेगा। सो गाइज ये है आपका ARM Template, और जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप टेस्ट कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अब चलते हैं थोड़ा सा बैक, क्योंकि आपके माइंड में क्वेश्चन होगा और ऑफ कोर्स कि ओके हर्ष, अगर, अ, मेरे पास ऑलरेडी डिप्लॉयड, अ, मेरे पास कुछ कॉन्फ़िगरेशन है, मैं उसके टेम्पलेट को कैसे सेव करूंगा या चेक करूंगा? या it's a valid and a good question. So उस केस में क्या करना है, एज एन एग्जाम्पल मैं यहाँ पर, अ, वीएम में आ रहा हूँ, Azure Virtual Machine HarshArena VM, और यहाँ पर गाइज आपको जाना है, गैस भी कर सकते हैं आप, थोड़ा सा नीचे जाके यहाँ पर ऑप्शन है हमारा ऑटोमेशन के अंदर एक्सपोर्ट टेम्पलेट। सो जैसे ही आप एक्सपोर्ट टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, सो आप देखना यहाँ पे क्या इंफॉर्मेशन दिखेगी। इजंट it familiar? आपको नहीं लगता ये आपने देखा है अभी थोड़ी देर पहले ही? या guys, it's a same JSON format जहां पर आपका, अ, जो आपके जितने भी रिसोर्सेज हैं वो अवेलेबल होंगे। ऑब्वियसली आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसे लाइब्रेरी में ऐड कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम आप जस्ट लाइब्रेरी में जाएं और वहां से अपने टेम्पलेट्स को डिप्लॉय कर दें डायरेक्टली, और you can also deploy directly if you want. But anyway, so this is one thing. लेकिन ऑब्वियसली ये वर्चुअल मशीन है, उसके साथ जो कंपोनेंट्स हैं या रिसोर्सेज हैं वो सारे के सारे आपके क्रिएट नहीं होंगे। तो दूसरा ऑप्शन है हमारे पास resource manager, sorry not resource manager. Harsh, what time is it? भाई दो बज के ग्यारह मिनट हो गए हैं, तो ऐसी गलतियां हो सकती हैं। I apologize, <laughs> I apologize. Okay, so resource group में आने के बाद गाइस जैसे आप देख सकते हैं मैंने एक ही वर्चुअल मशीन क्रिएट की है और वहां पर उसके साथ एसोसिएटेड मेरे कुछ कंपोनेंट्स भी हैं, राइट, या रिसोर्सेज कह सकता हूं मैं। सो अगर इन सब की इंफॉर्मेशन मुझे सेव करनी है तो यहां पर भी वही चीज़ है, ऑटोमेशन और एक्सपोर्ट टेम्पलेट। जैसे ही आप एक्सपोर्ट टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, ये सारे के सारे रिसोर्सेज क्रिएट हुए थे, उनकी जेसन फॉर्मेट में आपको इन्फॉर्मेशन शेयर हो जाएगी और ये सक्सेसफुली डिप्लॉय हुआ था, मुझे घबराने की जरूरत नहीं है। So for the next time अगर आप चाहते हैं कि मैं इसे सेव करूं तो obviously you can download it और you can simply add to library, और ये आपकी हेल्प करेगा नेक्स्ट टाइम सिमिलर रिसोर्सेज को डिप्लॉय करने के लिए, राइट? क्लियर है इतना? I think so and I am sure. Okay, now very much another interesting information, अगर मैं एक रिसोर्स क्रिएट भी करता हूं, उस दौरान भी आप एक टेम्पलेट अपना सेव कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहां पर लिखता हूं टेस्ट six seven, कुछ भी नाम दे सकता हूँ, it's up to me. Uh, size is currently Japan East. Okay, I like to change it to East US 2. Should be good. Yeah, it is good. Now, uh, test YU. I think it's good. Yeah, good. Now, slowly, let me just type in the password because ये मुझे अदरवाइज अलाउ नहीं करेगा जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। <laughs> क्योंकि आपने ये शायद, शायद चीज़ नोटिस की नहीं होगी, और की है तो you guys are brilliant. Okay, so जैसे आप, uh, पासवर्ड यहाँ सेव करेंगे और ऑब्वियसली मैं यहाँ पे कंफर्म करूँगा और या रिव्यू एंड क्रिएट। सो जैसे ही ये सारी setting, disk, networking, management, advance tags, जब भी आप कोई चीज़ अपडेट करेंगे, ये सारी इंफॉर्मेशन आपने करेक्टली इंफॉर्मेशन अपडेट कर दी है, तो आपका नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा? <laughs> बहुत ही सिंपल है guys, just go to download a template for automation, that's it. So as soon as you click, so ये क्या होगा, ये हमारा टेम्पलेट है। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, डिप्लॉय भी कर सकते हैं, और कोई पैरामीटर्स अगर आपको चेंज करने हैं तो पैरामीटर्स में जाके चेंज भी कर सकते हैं। हेल्प क्या होगी, आप इसे नेक्स्ट टाइम डिप्लॉय कर पाएँगे, लाइक जब भी आपको डिप्लॉय करना है। So I think you get my point. और आपको ये भी आइडिया लगा है कि ARM Templates का यूज़ क्या है और कहाँ कहाँ से हम उसे एक्सेस कर सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, सो <laughs> आज के लिए काफ़ी है। I think, uh, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली एंड I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव भी रही होगी और थोड़ी सी हेल्पफुल भी रही होगी। So guys, uh, before, uh, I leave, मैं आपको बताना चाहूँगा कि I moved to Bangalore. So जो लोग बैंगलोर में हैं, feel free to come and meet me. I am living in, uh, Dasanhalli, uh, and, uh, Hegde Nagar कहते हैं इसे यहाँ पर। सो या feel free to come. Obviously अभी तो लॉकडाउन है, बट मैं ज़रूर चाहूँगा जब भी आपके पास टाइम हो, come visit me and we can have a cup of, uh, coffee और टी। बैठेंगे, डिस्कस भी करेंगे हमारे टॉपिक्स के बारे में। बाकी, uh, yeah guys, uh, all good and, uh, I will try to make videos quite faster because अब, uh, मैं जॉब के ऊपर दोबारा से आ गया हूँ। सो या थोड़ा सा मुझे टाइम वीकेंड पे लगेगा, आज वीकेंड है, so I have created this video, but don't worry, मैं पूरी कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी बनाऊँ। और मेरा काम भी गाइज रात को ही है, so I have to be get ready for that. <laughs> So कोई बात नहीं, अभी के लिए आप अपना ख्याल रखिए guys, and thank you so much for watching this video. और मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रगुजार भी हूँ और, अ, अप्रिशिएट करता हूँ आपके फीडबैक और आपके सपोर्ट के लिए। ऑल्दो हम अभी छोटी सी फैमिली हैं और मैं ज़रूर चाहूँगा कि ये वीडियोस जो, अ, बाहर, अ, जो कोर्सेज़ हैं वो they are like very expensive और आपको ये कोर्सेज़ मिले। बट या मेरा एक और पर्पस भी है, मैं नहीं चाहूँगा कि because कभी-कभी क्या होता है कि when we deliver these in free of cost तो कुछ लोग इसे, अ, टेक एन एडवांटेज ले लेते हैं, ऐसे होता है। Not everyone is same obviously, you guys are definitely not. So मैं सोच रहा हूँ कि I can make some changes, but don't worry, आपको उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी को भी दिक्कत नहीं होगी, because I will take care of that. So guys, अभी के लिए अपना ख्याल रखिए and it's a good morning to me. मैं देखता हूँ थोड़ी देर जगूंगा and then I will sleep. I will see you in the next video. Till then please take care guys. COVID nineteen की सिचुएशन अभी भी है, अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए और थोड़ा मेंटेन कीजिए सेफ डिस्टेंस, सबके लिए हेल्प होगा। So I see you in the next video. Bye bye, peace, God bless.